हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं Bsc 2nd year वालों के लिए हम फिजिक्स के 3rd Paper की बात करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो फिजिक्स के 3rd Paper में जो आप 2021 का इंप्रूवमेंट देने वाले हैं और जो Bsc 1st year में है, याद रखो उसका सेमेस्टर वाइज एग्जाम होगा। तो वो सेमेस्टर वाइज एग्जाम जनवरी में होगा मेरे दोस्त, किसमें होगा? जनवरी में होगा। और जनवरी में, इसलिए आपको मैं बता दूं कि जनवरी में आपका एग्जाम होना है। तो मैं एक अपडेट अभी दूंगा, चिंता मत करो, वो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सेमेस्टर को जो है एग्जाम अगले महीने में हो जाएगा, जो सेमेस्टर वाइज एग्जाम हो रहा है जनवरी, पूरे यूपी की बात कर रहा हूँ। तो प्लीज तैयारी अपनी बरकरार रखो, बहुत जरूरी है। यहाँ बात करने वाले हैं फिजिक्स को, और जिसके पेपर एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन, और जो आपका बैक पेपर जिसने डाला है या फिर आपने इंप्रूवमेंट डाला है, ठीक है, इंप्रूवमेंट भी डाला है और बैक पेपर डाला है, तो एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहा है, तो हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और जो रिटन एग्जाम जिसका हो रहा है, याद रखो जिसका रिटन एग्जाम हो रहा है, वो रिटन एग्जाम के लिए हमने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं आपको, ठीक है। ये क्या है, फिजिक्स का 3rd Paper है, इसको देख लीजिए क्या क्या आपको फिजिक्स के 3rd Paper में पढ़ के जाना है और क्या छोड़ना है, मतलब कि नहीं पढ़ना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है क्या पढ़ के जाना है। और मैं आपसे वादा करता हूँ आपको 85% दिला के रहूंगा, मतलब 85% मुझसे लिख के ले लेना। लेकिन हाँ, एक बात रहेगी, एक बात है हम दोनों के बीच में, वो बताए क्या है, वो ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे, कोई प्रॉब्लम बनती तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, एक बात ये है कि आपको पूरी कॉपी को भर के आना है। सबसे बड़ी मुद्दा जो है हम लोगों का वो ये है कि कॉपी को भरना है, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए। पहले वो क्वेश्चन किया करो, पहले लॉन्ग क्वेश्चन किया करो जो याद है, उसके बाद शॉर्ट किया करो जो याद है, जो नहीं याद है उसको लास्ट में किया करो, ठीक है। लेकिन टाइम बर्बाद नहीं करना है। 2 घंटे मिलते हैं, 3 घंटे मिलते हैं, तो 3 घंटे काटो उसको, ठीक है, बेहतर तरीके से काटो, ओके, याद रखना इस बात को, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन ठीक लगाओ, क्वांटम इफेक्ट क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। डी ब्रोगली तरंग तरंगे क्या होती हैं ये आप पढ़ेंगे, इनकी परिकल्पना के बारे में। आइंस्टीन समीकरण को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। वो भी किसके थ्रू, आपको के विद्युत प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के नियम के आधार पर ही जो आइंस्टीन के समीकरण का पूरा निगमन है वो आप देखेंगे, याद रखना इस बात को। फिर मुझसे मत कहना कि ये नहीं आया, 100% क्वेश्चन यही एग्जाम है तुम्हारे देखने को मिलेंगे। और इसके बाद में हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत अनु, उसका अनुप्रयोग याद कर लेना। श्रोडिंगर समीकरण का पृथक्करण किस प्रकार से होता है याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। वर्ग कूप विभव क्या होता है इसको याद कर लेना। शून्य बिंदु ऊर्जा का महत्व क्या होता है इसको याद कर लेना, ठीक है। और देखो कला वेग समूह वेग में अंतर आपसे पूछ लेता है, इसको याद कर लेना। रिडबर्ग नियतांक क्या आता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। रिडबर्ग नियतांक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखो इसको। श्रेणियों की व्याख्या आप जानते हैं, श्रेणियों की व्याख्या आप याद लेना। 5 बामर श्रेणी जो बामर श्रेणी होती है, 5 श्रेणी, वो पूरा आपको करूंगा। बोहर के सिद्धांत की जो श्रेणी थी, कमियां, सिद्धांत जो बोहर का सिद्धांत था, उनकी कमियां, उनकी जो सीरीज थी, जो श्रेणियां थी, उनको याद करेंगे, ठीक है।
और देखिए उसे हम मौसले या फिर मोजले भी कहते हैं, उसका नियम आपको याद कर लेना, उसका अनुपयोग बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आपसे पूछता है प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या होता है, इसके आपसे क्वांटम सिद्धांत पूछ लेगा, तो क्वांटम सिद्धांत को आप याद करके जाएंगे। प्रकाश उत्सर्जन सेल क्या होता है और प्रकाश बोल्ट वोल्टाइक सेल कह सकते हैं, इनकी रचना और उनकी विधि के बारे में आप याद करेंगे। सतत एक्स किरण मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ के जाएंगे, ठीक है। और बाकी जो एमजेपीआरयू रोहिलखंड वाले छात्र हैं उनको तीनों पेपर एक साथ बना दूंगा, लेकिन जिसका अलग अलग पेपर आ रहा है वो ध्यान से देख ले इसको, ठीक है। उसके बाद में एल एस युग्मन के संयोजन छोड़ दीजिए इसको, ठीक है, इसको। और शुद्ध घड़न चक्र अंतर, देखिए अंतर्नाभिकीय दूरी मापन, इस प्रकार देख लेना, कोई खास नहीं है ये क्वेश्चन, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कह सकते हैं ना दहली दहली आवृत्ति की परिभाषा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। फलक ऊर्जा क्या होती है, कौरी फलन क्या होता है, इसको आप याद कर लेना। और प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या होता है, मैंने ये ऊपर बता चुका हूँ, नीचे देखने की जरूरत नहीं है, ऊपर पहले बता चुका हूँ। और ऊर्जा के तरंग फलन क्या होता है, इसको आप याद करेंगे। और उसके बाद में देखिए मैं यहाँ छोटा इसको देखिए एक्स विकिरण अवशोषण क्या होता है, एक्स जो किरण है उसका अवशोषण स्पेक्ट्रम आपको याद करना है, इसको देखिए इस्तेमाल कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। ये स्पेक्ट्रम की विवेचना आपको करने के लिए पूछता है, एक्स अब विवेचना कीजिए। और ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इन क्वेश्चनों को पढ़ के जाएंगे, ठीक है। इन क्वेश्चनों को आप याद करके जाएंगे, ध्यान से देख लो, एक बार दोबारा से रिपीट कर दिखा देता हूँ, इन क्वेश्चनों पर टिक लगा लो। मैं आपसे वादा करता हूँ यहाँ से क्वेश्चन एक भी देखने को बाहर नहीं मिलेगा, ठीक है, देख लो। उसके बाद में जो भी रह गया वो आपको टिक लगा देता हूँ दोबारा से, कोई दिक्कत नहीं है। यदि देखिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। एरिन एरिन फेस्टर फिर में करिए आइगेन फलन, आइगेन फलन, ये को देखो आइगेन फलन और आइगेन मान, इन दोनों को अच्छे तरीके से देख लेना। छोटे छोटे ये शॉर्ट में देखने को मिलेंगे आपको, देखने को ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। और डिवीजन जनवर प्रयोग, इसको छोड़ो, कोई दिक्कत नहीं है, बस इतना पढ़ लो। यहाँ ही सारे आप यहाँ से ही सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में, कुछ बाहर नहीं आने वाला है। लिख के ले लो आप मुझसे लिख के, ठीक है। यही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहीं से आपके सारे क्वेश्चन आएंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है, समझ रहे हो, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन कॉपी को पूरा भर के आना, इस बात को याद लिख लो, गांठ बांध लो जहाँ भी बांधना है, ठीक है। और मित्री और मित्र को भी थोड़े देर के लिए भूल जाओ जब तक पेपर हो रहा है, क्योंकि तुम्हारी लाइफ हमेशा रहेंगे वो तो मान लो, ठीक है, एक्स है तो भी वो तो हमेशा रहेगी तुम्हारी, जो भी है, थोड़ा थोड़ा फीलिंग तो रहती है हमेशा, याद रखो, ठीक है। तुम अपनी तैयारी पूरी करो, वो बाद में होता रहेगा जो भी होना है, ठीक है। लेकिन अपनी कैरियर को ध्यान दो अच्छा तरीके से, कैरियर के साथ कभी मत खेलो अपने, ठीक है बेटा, तो याद रखना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू।